सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। ये बीपीएससी के लिए वीडियो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है bpsc prelims के लिए। इसमें हम इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट की schemes देखेंगे विमेन के लिए। जेंडर बजट का हमको मिला है वित्त विभाग बिहार की सरकार से, और इसी से ओरिजिनल देखेंगे क्योंकि कभी-कभी टाइपिंग में मिस्टेक हो सकती है किसी से भी, लेकिन ये ऑफिशियल है तो कोई भी इसमें आपको मिस्टेक नहीं देखने को मिलेगी। जेंडर बजट 2018-2019 ये ऑफिशियल है और ये मार्च 2018 का है लेटेस्ट। तो हम देखेंगे कौन कौन सी इंपॉर्टेंट GOVERNMENT SCHEMES है विमेंस के लिए पर्टिकुलरली चलाई गई बिहार राज्य की सरकार के द्वारा, क्या क्या उनके प्रोविजन से कैसे कैसे फ़ायदा पहुंचाई जाने वाली हैं विमेंस को बिहार में, और क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम में। तो चलिए डिस्कशन शुरू करते हैं। महिलाओं और बालिकाओं के लाभ के लिए महत्वपूर्ण योजनाओं की संक्षिप्त विवरणी यहाँ पर दे रखी है। तो सबसे पहले महिला विकास निगम, राज्य में महिलाओं को सामाजिक और आर्थिक रूप से सशक्त करने के लिए महिला विकास निगम की स्थापना की गई है। एक चीज़ हो गई इसमें, बस इतना ही आपको याद रखना है। महिला विकास निगम बिहार में। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना, कन्या विवाह योजना का उद्देश्य गरीब परिवार को विवाह के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करना है, विवाह के निबंधन को प्रोत्साहित करना है, कन्या शिक्षा को प्रोत्साहित करना है, बाल विवाह को रोकना है। इस योजना के तहत बीपीएल परिवार और ऐसे अन्य परिवारों को जिनकी आय साठ हजार रुपए तक हो वार्षिक, उस परिवार की कन्या को विवाह के समय पाँच हजार रुपए का भुगतान किया जाएगा। कितने का किया जाएगा? पाँच हजार रुपए का। ये ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। कन्या के नाम ही चेक या डिमांड ड्राफ्ट मिलेगा और प्रोविजन वही है कि अट्ठारह वर्ष से ऊपर कन्या की आयु होनी चाहिए। मुख्यमंत्री नारी शक्ति योजना, ये योजना महिलाओं के सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक सशक्तिकरण के लिए एक विशिष्ट योजना है। इसका कार्यान्वयन यानी कि इम्प्लीमेंटेशन महिला विकास निगम के द्वारा किया जा रहा है, जिसके बारे में हमने पॉइंट नंबर वन में देखा था। मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना, इस योजना का उद्देश्य है कन्या भ्रूण हत्या को रोकना, जन्म निबंधन और कन्या के जन्म को प्रोत्साहित करना। ठीक है, इस योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे जीवन बसर कर रहे परिवारों को यानी बीपीएल परिवारों की कन्याओं को दो हजार रुपये प्रति कन्या एक मुश्त अनुदान की राशि सावधि जमा निवेश के रूप में दी जाएगी। सावधि जमा यानी कि टर्म डिपॉजिट की यहाँ पर बात हो रही है। टर्म डिपॉजिट बैंकों से मिलता है, तो कौन से बैंक इसमें सहयोग कर रहे हैं मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना में? वो है आईडीबीआई और यूको बैंक। आपके यूको बैंक और आईडीबीआई, इनसे एफडी करवा करके दी जाएगी यहाँ पर कन्याओं को दो हजार रुपये की एक मुश्त अनुदान। कन्या के 18 वर्ष पूरा होने पर मैच्योरिटी की राशि जो है या फिर उसके समतुल्य जो भी राशि है ब्याज के साथ मिलकर के वो, अ, विमेन को, वो लड़की को मिलेगी मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना के तहत। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान में रखने वाले, कितने की एफडी होगी? दो हजार रुपए की। कितने दिन बाद मिलेगी? जब कन्या अठारह वर्ष की आयु पूरी कर लेगी। कौन कौन से बैंक सहयोग कर रहे हैं? आईडीबीआई बैंक और यूको बैंक। अगली योजना है परवरिश। इसके तहत क्या है, अनाथ और बेसहारा बच्चों को, एचआईवी एड्स या फिर, अ, कुष्ठ रोग से पीड़ित बच्चों को, एचआईवी एड्स से पीड़ित माता पिता अथवा कुष्ठ रोग से कारण विकलांग हुए माता पिता की ऐसी संतानें जिनकी, अ, आय यानी कि जिनके माता पिता की आय साठ हजार रुपये वार्षिक से कम है, उनके पालन पोषण के लिए ज़ीरो से अट्ठारह वर्ष तक की आयु के बच्चों को लाभ दिया जाएगा एक हज़ार रुपये का, ये आपको ध्यान रखना है। अंतरजातीय विवाह योजना चलाई गई थी बिहार में, इसमें क्या है? अंतरजातीय विवाह योजना में हिंदू समाज में व्याप्त जाति प्रथा का उन्मूलन करने के लिए योजना है। अंतरजातीय विवाह को प्रमोट करेंगे कुल मिलाकर के। इसमें राशि कितनी जा, दी जाएगी? एक लाख रुपए। ध्यान रखेंगे एक लाख रुपए। अंतरजातीय विवाह करने वाली महिला को एक लाख रुपए का भुगतान किया जाएगा किसी भी नेशनलाइज्ड बैंक से फिक्स्ड डिपॉजिट के रूप में। इसकी अवरुद्धता अवधि कितनी है? न्यूनतम तीन वर्ष की है, समझ रहे हैं? यानी कि जो आपको एफडी मिलेगी उसको आप तीन वर्ष तक तुड़वा करके पैसे नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। ये इंश्योर करने के लिए कि अंतरजातीय विवाह सक्सेसफुल होता है या फिर नहीं, कि कोई कुछ फर्जी फोकट वाले लोग आ जाते हैं ना, फिर इसका मिसयूज़ करने लगते हैं, तो ये तभी मिलेगी आपको, ये पैसे आपको तभी मिल पाएंगे, यानी महिला को तभी मिल पाएंगे जब उनका वैवाहिक जीवन सफलतापूर्वक तीन साल तक चलता है। तो बिहार बाल अधिकार संरक्षण आयोग, बिहार बाल अधिकार संरक्षण आयोग, इसकी विशेषता क्या है, इसमें क्या क्या होगा? पारिवारिक संरक्षण से वंचित, निराश्रित, उपेक्षित, अनैतिक पणन के शिकार, शोषण के शिकार बालकों के अधिकारों का संरक्षण करना इसका लक्ष्य है, इस आयोग का काम है, ये आपको ध्यान रखना है। बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 को अधिसूचित इसमें किया गया है, ये आप ध्यान रखेंगे। अगला भी बाल से संबंधित है बच्चों से, बाल संरक्षण इकाई की स्थापना। किशोर न्याय संशोधन अधिनियम 2006 की धारा बासठ ए के बाध्यकारी प्रावधानों के अनुसार राज्य स्तरीय बाल संरक्षण एवं जिला स्तरीय बाल संरक्षण एककों का गठन किया गया था। इसमें इसमें कुछ यूनिट्स बनाए गए थे जो बाल संरक्षण के क्षेत्र में काम करेंगे। किस नियम के तहत? किशोर न्याय संशोधन अधिनियम 2006 की धारा बासठ ए के तहत, ये आपको ध्यान रखना है। महिलाओं से संबंधित और भी कुछ योजनाएं हैं, जैसे कि समेकित बाल विकास योजना। इस योजना के तहत क्या करते हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं, जैसे जिला स्तरीय अड़तीस जिला प्रोग्राम चलवाए जा रहे हैं, पाँच सौ चौवालीस बाल विकास परियोजनाएं चलवाई जा रही हैं समेकित बाल विकास योजना के तहत। और इसमें इन्वॉल्व करते हैं महिला पर्यवेक्षिकाओं को, आंगनबाड़ी सेविकाओं को, असिस्टेंट्स को, हेल्पर्स को। तो ये कुल मिलाकर के बात है। इसमें समेकित बाल विकास योजना के अंतर्गत बहुत सारी छोटी बड़ी योजनाएं और प्रोजेक्ट चलाए जाते हैं और लोकल लेवल पर इन्वॉल्व करते हैं महिलाओं को, महिला पर्यवेक्षिकाओं को, आंगनबाड़ी सेविकाओं को, असिस्टेंट्स को। पूरक पोषाहार वित्तीय वर्ष 2015-2014 से आईसीडीएस के पुनर्गठन के वजह से भारत सरकार के द्वारा राज्य के 38 जिलों में सभी स्वीकृत एवं संचालित आंगनबाड़ी केंद्र मिनी सहित वर्धित दर पर सभी सामान्य कुपोषित बच्चों को पूरक पोषण आहार इसके तहत दिए जाते हैं। मतलब न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट्स यहाँ पर बच्चों को वितरित किए जाते हैं इसके तहत। आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों के लिए पोशाक योजना, ठीक है, पोशाक में आप जानते हैं यहाँ पर यूनिफॉर्म वितरित की जाएगी। वित्तीय वर्ष 2010 से चल रही है और लगातार हर साल इसमें ग्रांट्स मिलता है। 544 बाल विकास परियोजनाओं के तहत जो स्कूल हैं, जो बेसिकली एलिमेंट्री स्कूल हैं, उसमें आंगनबाड़ी केंद्र भी आ जाते हैं, मिनी और बड़े वाले भी। तो इन सभी में ढाई सौ रुपये प्रति बच्चे वर्ष की लागत से ग्रांट मिलता है, जिससे उनको यूनिफॉर्म वितरित की जाती है, स्कूल यूनिफॉर्म।
किशोरी बालिकाओं के लिए योजना सबला, इस ये भी कब से चल रही है? 2011-2012 से। इसके साथ क्या करते हैं कि किशोरी बालिकाएँ जो होती हैं, यानी कि टीनेजर वीमेंस जो होती हैं, टीनेजर लड़कियाँ, इनको स्वावलंबी बनाना लक्ष्य है और साथ ही साथ उनको न्यूट्रिशनल प्रोडक्ट्स प्रोवाइड करवाए जाएँ जिससे अपने न्यूट्रिशनल ऑब्जेक्टिव्स को पूरे कर सकें ऐसी महिलाएँ, उसके लिए है कुल मिलाकर के। इसमें क्या करते हैं, इस योजना के तहत पोषण और गैर पोषण मद दिए जाते हैं 11 से 14 वर्ष की किशोरियों को जो स्कूल नहीं जा सकती हैं, स्कूल नहीं जा सकती हैं मतलब डिफरेंटली एबल्ड होंगी, उनके लिए है कुल मिलाकर के। इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना और राष्ट्रीय महिला सशक्तिकरण मिशन ये कब से लागू किया गया है? 2011-2012 से। इस योजना के तहत क्या करते हैं, गर्भवती एवं शिशु मतलब छोटे बच्चों को पालन करने वाली महिलाओं को केंद्र सरकार राज्य सरकार के द्वारा नगद प्रोत्साहन राशि दिए जाने का प्रावधान है। हालाँकि अब ये ज़्यादा न्यूज़ में नहीं रहती क्योंकि अभी काम कर रही है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, जो कि मोदी सरकार के अस्तित्व में आने के बाद आई है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य वही है जो इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना के तहत था, गर्भवती और दूध पिलाने वाली महिलाओं के स्वास्थ्य और पोषण स्तर में सुधार लाना। इसमें क्या करते हैं कि जो उनके वजन में कमी आती है, महिलाओं की वजन में कमी आती है जब बच्चे को जन्म देती हैं, जब बच्चे का भरण पोषण होता है दूध पिला करके, तो उनके स्वास्थ्य में जो भी डिग्रेडेशन होता है उसको पूरा करना लक्ष्य है। कैसे करेंगे? फाइनेंशियल हेल्प दे करके, जिससे वो अच्छे प्रोडक्ट्स खरीद सकें और अपने न्यूट्रिशनल ऑब्जेक्टिव्स को पूरा कर सकें। और दूसरी बात यह है कि केयर भी मिलती रहेगी उनको जितने भी हेल्थ वेलनेस सेंटर होते हैं वहाँ से। इसमें एक बात ध्यान रखेंगे कि जो भी भुगतान होता है ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र के तहत किया जाता है, यानी सीधे बैंक अकाउंट में मातृ वंदना योजना के तहत महिलाओं को अपना अनुदान मिलता है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना, ये भी बिहार में चलती है। अब इसके तहत पेंशन कितनी कितनी मिलती है ये ध्यान रखना आपके लिए इंपॉर्टेंट है। लेटेस्ट में चार सौ रुपये प्रति माह मिलती है साठ से लेकर उन्यासी वर्ष तक के आयु के वृद्ध व्यक्तियों को या फिर महिलाओं को, ठीक है। अस्सी वर्ष से अधिक के आयु के वृद्ध व्यक्ति को मिलती है पाँच सौ रुपये पेंशन। चार सौ किसको? साठ से उन्यासी वर्ष तक की महिलाओं या पुरुषों को यानी व्यक्तियों को, अस्सी वर्ष से अधिक जो है उनको मिलती है पाँच सौ रुपये। तो ये आपको याद रखना है कुल मिलाकर के। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना भी चलती है। इसके तहत बीपीएल परिवार के 40 से उन्यासी वर्ष तक की आयु की विधवा को चार सौ रुपये प्रति माह मिलते हैं, जिसमें से तीन सौ रुपये केंद्र सरकार के द्वारा और सौ रुपये राज्य सरकार के द्वारा दिए जाते हैं। तीन सौ केंद्र सरकार देती है, सौ का अंशदान होता है राज्य सरकार का। ये ध्यान रखना काफी इंपॉर्टेंट है। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना में तीन सौ और सौ रुपये। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय निःशक्तता पेंशन योजना, इसके तहत क्या होता है कि बीपीएल परिवार के 18 से उन्यासी वर्ष तक के 80 प्रतिशत या उससे अधिक विकलांगता वाले निःशक्त व्यक्ति को यानी दिव्यांग को, डिफरेंटली एबल पर्सन को चार सौ रुपये प्रति माह पेंशन मिलती है। एक बार फिर से तीन सौ रुपये केंद्र की सरकार देती है, यानी करीब 75 परसेंट और 25 परसेंट यहाँ पर योगदान रहता है राज्य की सरकार का।
राष्ट्रीय परिवार लाभ योजना, इसके तहत क्या करते हैं, बीपीएल परिवार के 18 से 60 वर्ष तक की आयु वर्ग के कमाऊ सदस्य की अगर आकस्मिक मृत्यु हो जाती है तो उसके आश्रित परिवार को मिलता है बीस हज़ार रुपये तक का एक मुश्त लाभ, यानी वन टाइम पेमेंट मिलता है बीस हज़ार रुपये का फाइनेंशियल असिस्टेंट, ठीक है, फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलता है बीस हज़ार रुपये का। लक्ष्मीबाई सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना ये भी चलती है। इसके तहत क्या होता है, 18 वर्ष से अधिक की विधवा जो या तो बीपीएल परिवार की हो या तो उसके परिवार की वार्षिक आय साठ हज़ार रुपये वार्षिक से अधिक ना हो, उसको इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना के अंतर्गत अगर पेंशन ना मिलती हो तो उसको चार सौ रुपये प्रति माह की दर से पेंशन दिया जाएगा। तो अगर एक पेंशन मिल रही है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विधवा पेंशन योजना वाली तो महिला को नहीं मिलेगी, अगर नहीं मिल रही किसी कारण से ये पेंशन तो मिलेगी लक्ष्मीबाई सुरक्षा पेंशन योजना। बिहार निःशक्तता पेंशन योजना में क्या है कि किसी भी आयु एवं उम्र के 40% या उससे अधिक विकलांगता वाले व्यक्ति को चार सौ रुपये प्रति माह की दर से पेंशन दी जाती है। राष्ट्रीय सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना के अंतर्गत 60 से चौंसठ वर्ष की आयु के वृद्ध व्यक्ति जिनकी वार्षिक आय पचपन सौ रुपये एवं ग्रामीण क्षेत्र में पाँच हज़ार रुपये से कम हो, वार्षिक आय और उम्र से विमुक्त बंधुआ मजदूर को चार सौ रुपये प्रति माह की दर से पेंशन मिलती है। यानी कि अगर बहुत ही कम अगर आय है, मतलब पचपन सौ रुपये साल से भी कम है, तो यहाँ पर आपको मिलेगी बिहार में चार सौ प्रति माह की पेंशन साठ से चौंसठ वर्ष के आयु के व्यक्ति को, ठीक है, ये है इसमें। कबीर अंत्येष्टि अनुदान योजना, इसके तहत बीपीएल परिवार या किसी भी आयु वर्ग के व्यक्ति की मृत्यु पर अंत्येष्टि के लिए परिवार को तीन हजार रुपये की एकमुश्त सहायता मिलती है, जिससे क्रिमेशन वगैरह किया जा सके, अंतिम संस्कार। मुख्यमंत्री परिवार लाभ योजना, इस योजना के अंतर्गत किसी भी उम्र के व्यक्ति की दुर्घटना में अगर मृत्यु होती है और वो होता है 18 से 60 वर्ष तक की आयु का व्यक्ति, तो उसके आश्रित परिवार को या निकटतम संबंधी जो भी उस पर आश्रित है उसको बीस हजार रुपये की एकमुश्त सहायता प्रदान की जाती है। तो याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा टफ भी हो सकता है, तो थोड़ा थोड़ा देखते हुए चलिएगा, एक बार वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, फिर मन में याद करने की कोशिश कीजिएगा कौन कौन से नाम आपको याद रह गए ना तो, तो फिर दोबारा देख सकते हैं। मुख्यमंत्री विकलांग सशक्तिकरण योजना, इसको संबल के नाम से जानते हैं हम लोग। इस योजना के अंतर्गत बहुत सारी सहायता देते हैं दिव्यांग व्यक्तियों को, छात्रवृत्ति देते हैं, स्कॉलरशिप्स, कृत्रिम अंग और विशेष उपकरण का निःशुल्क वितरण किया जाता है। कुछ कैंप्स लगवाए जाते हैं जिसमें कान की मशीन वगैरह दी जाती है मूक बधिर व्यक्तियों को, और अगर ऑर्गन ट्रांसप्लांट की व्यवस्था हो पाती तो वो भी करवाते हैं। दृष्टिहीन मूक बधिर बच्चों के लिए ये डे टाइम स्कूल भी यहाँ पर चलवाए जाते हैं। पूरी तरह से ये सब निःशुल्क मिलता है। अगर किसी के पास आश्रय नहीं है तो आश्रय गृह का भी संचालन किया जाता है और लगातार सर्वेस होते हैं और प्रमाणीकरण भी इसमें किए जाते हैं। बिहार शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना, इसमें क्या है, कुष्ठ रोगी को भोजन आदि के लिए पंद्रह सौ रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता मिलती है। अब कुष्ठ रोगियों को लोग थोड़ा सेग्रीगेट कर देते हैं, तो उसके लिए उनको सामाजिक सुरक्षा हो सके इसलिए पंद्रह सौ रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता उनको मिलती है कुष्ठ रोगियों को। इस योजना का मुख्य उद्देश्य जीविकोपार्जन में असमर्थ कुष्ठ रोगियों को भिक्षावृत्ति से दूर रखना है। कुष्ठ रोगी भीख ना मांग सकें, उनको कुछ ना कुछ हेल्प मिल जाए और अपना भोजन खरीद कर खा सकें, इसके लिए ये योजना चलाई गई है। अगली स्कीम है मुख्यमंत्री भिक्षावृत्ति निवारण योजना। इसके तहत क्या है, इस योजना के अंतर्गत राज्य के जो भिक्षु होते हैं, जो मतलब मांग करके जीवन बसर करते हैं, उनको स्वरोजगार शिक्षा की व्यवस्था की जाएगी। अगर कोई बच्चा भीख मांग रहा है तो उसको शिक्षा मिलेगी, अगर कोई वृद्ध भीख मांग रहा है तो उसको स्वरोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। इसके तहत इस योजना का इम्प्लीमेंटेशन कौन कर रहा है? State society for ultra poor and social welfare ये कर रही है, ये ऑर्गेनाइजेशन, ये निकाय कर रहा है। तो ये ध्यान रखना है आपको। बिहार एड्स पीड़ित कल्याण योजना, अब एड्स पीड़ितों के लिए भी कुछ ना कुछ बिहार ने कर रखा है। इस योजना के अंतर्गत राज्य के एड्स रोगियों को सबसे पहले तो मुफ्त चिकित्सा, भोजन आदि की सुविधा मिलेगी और बिहार एड्स कंट्रोल सोसाइटी की सहायता से पंद्रह सौ रुपये प्रति माह का अनुदान मिलेगा और इस योजना का इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है बिहार शताब्दी एड्स पीड़ित कल्याण योजना के तहत। ठीक है, मतलब बिहार एड्स पीड़ित कल्याण योजना के तहत पंद्रह सौ रुपये प्रति माह मुफ्त इलाज, मुफ्त भोजन, ये है कुल मिलाकर के। और भी कुछ schemes है जैसे कि वृद्धाश्रम निर्माण, वृद्धाश्रम के निर्माण करवाए जा रहे हैं। इस वृद्धाश्रमों में गरीब बेसहारा वृद्धों की देखभाल की जा सकती है और वो लोग वहाँ पर रह सकते हैं। ओल्ड एज होम, जिसको सहारा नाम दिया गया है, तो सहारा भी बनवाए जा रहे हैं। इसमें प्रति वृद्धाश्रम में पचास वृद्धजनों के रहने की सुविधा की जाएगी। पटना, गया, पूर्णिया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर जिलों में ऐसे सहारा होम्स जो है खुलवाए जा रहे हैं। अब छात्रवृत्ति योजना, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के छात्र और छात्राओं के लिए जिला स्तर पर, विद्यालय स्तर पर विभिन्न प्रकार के छात्रवृत्ति योजनाएं चलाई जाएंगी और कुल मिलाकर के उनको हेल्प मिलेगी जिससे वो अपनी पढ़ाई जारी रख सकें। कितनी है यहाँ पर ये नहीं बताई गई क्योंकि अलग-अलग होती है। मैट्रिक को अलग मिलेगी, इंटर पास वालों को अलग मिलेगी, जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं उनको अलग मिलेगी। एक और स्कीम है मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति मेधावी वृत्ति योजना, यानी कि जो छात्र मेधावी हैं, ठीक है, उनको यहाँ पर मिलेगी स्कॉलरशिप और उनको होना चाहिए अनुसूचित जाति का, अनुसूचित जनजाति का। दस हज़ार रुपये देने की योजना 2008-2009 से शुरू की गई थी और फाइनेंशियल ईयर 2015-2016 में दसवीं तक की परीक्षा द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण जो भी एस सीज और एस टीज हैं उनको आठ हज़ार रुपये की दर से और बारहवीं कक्षा में प्रथम श्रेणी और द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण होने वाले एस सीज और एस टीज छात्रों के लिए पंद्रह हज़ार रुपये और दस हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि देने का निर्णय लिया है। मैं क्लैरिफाई कर देता हूँ लिस्ट वाइज। देखिए, वर्ष 2016-2015 के बाद से जो भी टेंथ का एग्जाम पास करेगा बिहार में, अगर वो होगा एससी और एसटी का, चाहे वो फर्स्ट आए चाहे सेकंड आए, उसको मिलेंगे आठ हज़ार रुपये एक मुश्त राशि। अगर ट्वेल्थ का कोई छात्र एस सी एस टी का फर्स्ट स्टैंडर्ड में पास होता है, यानी कि सिक्सटी परसेंट सिक्योर करने में सक्षम होता है, तो उसको मिलेंगे पंद्रह हज़ार रुपये।
अगर एस सी एस टी का छात्र ट्वेल्थ में सेकंड आता है तो उसको मिलेंगे दस हज़ार रुपये। तो ये कुल मिलाकर के रेट्स हैं, ऐसे ऐसे छात्रवृत्ति दी जाएगी। आवासीय विश्वविद्यालय की बात कही गई है यहाँ पर, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कल्याण विभाग के द्वारा ऐसे छात्रों को आवासीय विश्वविद्यालय, सॉरी, आवासीय विद्यालयों की सुविधा की गई है। अनुसूचित जनजाति के लिए दो एकलव्य आवासीय विद्यालय पश्चिमी चंपारण और कटिहार ज़िले में बनवाने की स्वीकृति दी दी गई है। तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रख सकते हैं इसमें। छात्रावास छात्रावास भी उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति के छात्र छात्राओं के लिए आवास की सुविधा उपलब्ध की जा रही, छात्रावास हॉस्टल्स खोले जा रहे हैं और जो पूरी तरह से निःशुल्क रहेंगे। पाक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र खोले जा रहे हैं। पाक का मतलब यहाँ पर कुकिंग है, यानी कुकिंग सीखने वाले स्कूल्स भी स्टैब्लिश किए जा रहे हैं बिहार में, पटना में, भागलपुर में, दरभंगा में, गया में, मुजफ्फरपुर, सारण, आरा ज़िले में अनुसूचित जाति के छात्र छात्राओं के लिए है ये बेसिकली, ठीक है। सात पाक परीक्षा प्रशिक्षण केंद्र हैं ये, ठीक है, मतलब कुकिंग सीख सकते हैं एस सी एस टी के छात्र। अनुसूचित जाति उपयोजना के तहत विशेष केंद्रीय सहायता योजना है। इसके तहत अनुसूचित जाति के पुरुष और महिलाओं को आर्थिक अनुदान मिलेगा, ऋण मिल सकेगा कितने का, दस हजार रुपये तक का। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी के तहत सहायता मिलेगी एस सी एस टी को। कितनी मिलेगी नहीं लिखा हुआ है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति उपयोजना के तहत भी यहाँ पर सहायता मिलेगी, मतलब लोन वगैरह मिल सकता है, ऋण इजी लोन मिल सकता है। महादलित विकास, महादलितों के विकास के लिए सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के तहत बिहार महादलित विकास मिशन संस्था का गठन किया गया है। जैसा कि इसका नाम है, महादलितों के विकास के लिए कई प्रकार के आर्थिक उन्नयन, आधारभूत संरचना की योजनाओं को स्वीकृति प्रदान की गई है। विकास मित्रों का विकास मित्रों का अपॉइंटमेंट यहाँ पर किया गया है। इसमें 50% महिलाएँ हैं। सामुदायिक रेडियो योजना के तहत 19 रेडियो स्टेशन खोले जाने का निर्णय लिया गया है। दशरथ मांझी कौशल विकास योजना के तहत महादलित परिवार के युवक युवतियों का स्किल डेवलपमेंट करवाया जा रहा है, ये ध्यान रखना है आपको। ग्रामीण जलापूर्ति योजना विकसित बिहार के साथ निश्चय अंतर्गत हर घर नल का जल स्कीम के तहत, हर घर नल का जल स्कीम के तहत राज्य के 38 जिलों में ग्रामीण क्षेत्रों में शुद्ध एवं पीने योग्य जल उपलब्ध करवाने की योजना का इम्प्लीमेंटेशन किया जा रहा है। योजना का नाम इंपॉर्टेंट है, हर घर नल का जल, ठीक है, हर घर नल का जल योजना है। इसके तहत शुद्ध पेयजल उपलब्ध करवाया जा रहा है 38 डिस्ट्रिक्ट्स में। कुल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं बिहार में, कमेंट करके बताइए कितने डिस्ट्रिक्ट हैं बिहार में। मुस्लिम परित्यक्ता महिलाओं को सहायता योजना, ऐसी मुस्लिम महिलाओं को सहायता दी जाएगी। अल्पसंख्यक मुस्लिम समुदाय से आती हैं, उनको दस हजार रुपये तक की एकमुश्त राशि दी जाएगी जिनको परित्यक्त कर दिया गया है, ठीक है, या तो पति ने छोड़ दिया तलाक दे करके, ऐसी कुछ चीज़ें। तो इसमें अल्पसंख्यक महिलाओं को, परित्यक्ता महिलाओं को लाभ मिलेगा दस हजार रुपये की एक मुश्त राशि का।
अल्पसंख्यक छात्र छात्राओं को लोक सेवा आयोग की तैयारी करने हेतु कोचिंग योजना, ये अनोखी योजना है, राज्य सरकार की योजना है। इस योजना के तहत बजट का उपबंध तीस प्रतिशत राशि अल्पसंख्यक छात्राओं के कोचिंग के लिए कार्डीकृत है, ठीक है, कार्डांकित है लिखा हुआ है, ठीक है, नया वर्ड हमको मिला हिंदी का, कार्डांकित। इसमें क्या करने वाले हैं कि जो भी यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं, अल्पसंख्यक वर्ग से आती हैं छात्राएँ, उनको अनुदान मिलेगा, उनको फ्री कोचिंग की व्यवस्था करवाई जाएगी। अगर कोई बिहार से तो बताइए ऐसा कुछ आपको देखने को मिला है, ऐसा कुछ होता भी है कि खाली लिखा हुआ है। अल्पसंख्यक छात्रावास निर्माण योजना, ये राज्य सरकार की योजना है। इस योजना के तहत बजट प्रावधान का 50 प्रतिशत राशि रिजर्व्ड है, राशि बालिका विकास, सॉरी, बाला, बालिका छात्रावास बनवाने के लिए, यानी कि जितने भी छात्रावास बनेंगे 50 परसेंट बालिकाओं के लिए होंगे, लड़कियों के लिए। मुख्यमंत्री विद्यार्थी प्रोत्साहन योजना, ये भी राज्य सरकार की योजना है। इस योजना के तहत प्रथम श्रेणी में मैट्रिक परीक्षा उत्तीर्ण करने वाले अल्पसंख्यक छात्र या छात्राओं को दस हजार रुपये, द्वितीय श्रेणी में उत्तीर्ण करने वाले को आठ हजार रुपये। अच्छा, ये तो हम डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है, पंद्रह हजार, दस हजार, ठीक है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना, इसका उद्देश्य छात्राओं को शैक्षणिक स्तर पर वृद्धि करना और विकास की मुख्य धारा से जोड़ना। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की दसवीं परीक्षा में प्रथम श्रेणी पर पास होने वाली छात्राओं को प्रति छात्र दस हजार रुपये की राशि मिलेगी, प्रोत्साहन राशि एकमुश्त। सरकारी विश्वविद्यालय, सरकारी विश्वविद्यालय अनुदानित माध्यमिक विद्यालयों को प्रस्वीकृत मदरसों से जो भी उत्तीर्ण करते हैं, सांस्कृतिक विद्यालयों से भी जो उत्तीर्ण करेंगे दसवीं परीक्षा, और छोटे क्लासेस को भी एक से चार को पचास रुपये, पाँच से छः कक्षा तक के एक सौ रुपये प्रति माह, सात से दस तक के लिए एक सौ पचास रुपये माह छात्रवृत्ति की व्यवस्था की गई है मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत। कराटे प्रशिक्षण, राज्य में राजकीय राजीकृत अल्पसंख्यक बुनियादी विश्वविद्यालयों में, मैं बार बार विश्वविद्यालय बोल रहा हूँ, यहाँ पर विद्यालय है, विद्यालयों में बालिकाओं को आत्मरक्षार्थ यानी अपनी सेल्फ डिफेंस के लिए कराटे का प्रशिक्षण यहाँ पर दिया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। प्रौढ़ शिक्षा साक्षरता दर बढ़ाने के लिए प्रौढ़ शिक्षा को बढ़ावा दे रही है बिहार के राज्य की सरकार। 2011 के सेंसस में क्या स्थिति थी आप देख सकते हैं, लोवेस्ट लिटरेसी पाई गई थी यहाँ पर। राजकीय महिला प्रशिक्षण महाविद्यालय, राज्य सरकार महिलाओं के अध्ययन के में काफ़ी प्रयासरत है, हम देख भी चुके हैं ऊपर की schemes में। राज्य में महिलाओं के लिए विद्यालय एवं महाविद्यालयों की अलग से स्थापना की जा रही है, ऐसी जानकारी यहाँ पर दी गई है। कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय, कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय का मुख्य उद्देश्य समाज में सुविधा वंचित जो भी पिछड़े वर्ग से आने वाले अल्पसंख्यक समुदाय से आने वाली बालिकाएं हैं उनको एलिमेंट्री एजुकेशन प्रोवाइड करवाना है। इसके बाद इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट योजनाएं देख लेते हैं। आईसीटी परियोजना, इंटीग्रेटेड कंप्यूटर ट्रेनिंग परियोजना के द्वारा राज्य के माध्यमिक विद्यालय विद्यालयों में कंप्यूटर ट्रेनिंग की व्यवस्था की जा रही है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कंप्यूटर सीख सकें और खासकर बालिक बालिकाओं को मुफ्त कंप्यूटर की शिक्षा दी जाए, कंप्यूटर चला सके हर कोई।
अगला है आदर्श दंपत्ति योजना। इस योजना के माध्यम से नवविवाहित को विवाह के दो साल के पश्चात ही प्रथम संतान उत्पन्न करने तथा दो बच्चों के जन्म के मध्य कम से कम तीन वर्षों का अंतराल रखने के लिए प्रेरित किया जाता है। आदर्श दंपत्ति योजना में आप समझ गए होंगे, मतलब विवाह के दो साल के अंदर अगर पहला पुत्र हो जाता है, मतलब पहला चाइल्ड हो जाता है, उसके बाद अगर दूसरा चाइल्ड होने में अगर अंतर रखा जाता है कम से कम तीन वर्षों का, तो यहाँ पर कुछ मिलता है दंपत्ति को। जननी सुरक्षा योजना मातृ एवं शिशु मृत्यु दर में कमी लाने के लिए, एमएमआर को कम करने के लिए, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट को भी कम करने के लिए और संस्थागत प्रसव को बढ़ावा देने के लिए इस योजना का प्रोत्साहन किया जा रहा है। प्रत्येक गर्भवती महिलाओं को ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में चौदह सौ रुपये, एक हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। यानी कि ग्रामीण क्षेत्र में कितनी चौदह सौ और शहरी क्षेत्र में कितनी एक हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी गर्भवती महिलाओं को। आशा आंगनवाड़ी सेविका को ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में चार सौ रुपये और दो सौ रुपये की राशि यहाँ पर देय होगी हर प्रसव पर। ममता कार्यक्रम, इसमें अनुसूचित जाति विशेषकर रविदास समूह की महिलाएँ होती हैं जो गर्भवती महिलाओं एवं नवजात शिशु की देखरेख हेतु नियुक्त की जाती हैं। इसमें प्रति प्रसव सौ रुपये प्रोत्साहन राशि का भुगतान किया जाता है। जो भी महिलाएँ प्रसव के समय सहयोग करती हैं, पर बर्थ कितना मिलता है? सौ रुपये। किसको मिलता है? रविदास समूह की महिलाओं को। आशा कार्यक्रम, ये केंद्र सरकार की योजना है। मुख्यमंत्री शताब्दी इंदिरा आवास प्रोत्साहन योजना, ये भी केंद्र सरकार की है। और आपकी प्रधानमंत्री आवास योजना यहाँ भी केंद्र सरकार की। नवंबर 2016 से इंदिरा आवास योजना का नाम बदलकर ही प्रधानमंत्री आवास योजना कर दिया गया, ये सब हम जानते हैं। हम खाली बिहार की योजना इसमें कवर कर रहे हैं। महादलित विकास योजना, महादलित परिवारों को रैयती भूमि क्रय करके प्रत्येक महादलित परिवार को उपलब्ध कराने की योजना है। मतलब हर महादलित के पास एटलीस्ट अपनी भूमि हो, वो उसमें कुछ भी उगा सके। बिहार ग्रामीण जीविकोपार्जन कार्यक्रम, इसको जीविका योजना बोलते हैं। इस योजना, ये जो प्रोजेक्ट है ये विश्व बैंक के सहयोग से इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। ये काफ़ी ध्यान रखने वाली बात है यहाँ पर। इसमें क्या करते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप से एस एच जीज का गठन करते हैं और संस्थागत क्षमता विकसित करके उनकी आमदनी बढ़ाना लक्ष्य रखा जाता है। और जितने भी अड़तीस जिले हैं यहाँ पर इनको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है और चरणबद्ध तरीके से इसका विस्तार किया जा रहा है। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को डेवलप करने का क्या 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 कर सकते हैं, उसके लिए लोन दे सकते हैं, स्किल डेवलपमेंट कर सकते हैं, तो ये सब चीज़ें इसमें होंगी। हस्तशिल्प एवं हथकरघा प्रक्षेत्र का विकास, हस्तशिल्प और हथकरघा के विकास के लिए राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर मेले आयोजित होते हैं, सेमिनार्स होते हैं, जो कि बिहार में भी होते हैं, ये यहाँ पर दिया हुआ है। वित्तीय वर्ष 2018-2019 में कौशल विकास कार्यक्रम के तहत 15,000 युवक युवतियों को रोजगार हेतु विभिन्न ट्रेड में प्रशिक्षित करना बिहार राज्य की सरकार का लक्ष्य रखा गया है। सो आज का वीडियो यहीं पर खत्म होता है और आई होप आपको काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट schemes इसमें देखने को मिलेंगी। लाइक कर दीजिए अगर किसी भी तरह से हमने आपकी हेल्प करी हो, आपको ऐसा लगा हो तो। हम लोग दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में। बीपीएससी में आप और कोई टॉपिक इंपॉर्टेंट देखना चाहते हो कमेंट कर दीजिएगा, हम उसी टॉपिक को लेकर के आने का प्रयास करेंगे। हम लोग दोस्तों मिलेंगे अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।